सो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ आप किसी भी Facebook अकाउंट में कोई भी जीमेल कैसे ऐड कर सकते हो, क्योंकि गाइज अब आप Facebook के अकाउंट में कोई भी जीमेल ऐड करने जाते हो तो आपको जीमेल को ऐड करते वक्त you can not make this change at the moment वाली प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। इस प्रॉब्लम का सही सोल्यूशन इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। पूरा वीडियो देखना, स्किप मत करना। चलिए सिखा देते हैं। सो गाइस, यहाँ पर हमारे पास एक Facebook का अकाउंट आया हुआ है एंड इस अकाउंट में मेरे को जीमेल को ऐड करना है। जी हाँ गाइस, अकाउंट सेंटर वाली सेटिंग में आपको आ जाना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है पर्सनल डिटेल का। पर्सनल डिटेल में आने के बाद अब आप कॉन्टैक्ट इन्फो, अगर अब आप यहाँ पर ध्यान से देखो मेरे पास दो नंबर लगे हुए हैं, मेरे को यहाँ पर एक जीमेल को ऐड करना है। लेकिन आप जब जीमेल को ऐड करोगे ना, कोई भी जीमेल आप नया बना लो या फिर कहीं से फेक वगैरह एप्लीकेशन से क्रिएट कर लो, जब आप कोई भी न्यू जीमेल क्रिएट करके मेक करके अपने Facebook अकाउंट में इसको ऐड करने की कोशिश करते हो ना, तो आपको यहाँ पर ऐड नहीं होगा, क्योंकि आपको यहाँ पर you can not make this change at the moment वाली जो प्रॉब्लम है वो फेस करनी पड़ जाएगी। जी हाँ, काफ़ी दिन से ये प्रॉब्लम चल रही है, काफ़ी मतलब टाइम हो चुका है, प्रॉब्लम अभी तक फिक्स नहीं हुई है। मैंने दो से तीन वीडियो आपको दे रखा है ऑफिशियल Facebook से, Facebook लाइट से, लेकिन उनसे भी जब आपका अकाउंट में आप अपने अकाउंट में जीमेल ऐड नहीं कर पाते हो तो आपके आपके लिए स्पेशल न्यू ट्रिक आपका भाई लेकर के आया है, कैसे आप कर सकते हो, चलिए समझा देता हूँ। सो एक न्यू ट्रिक यहाँ पर यूज करेंगे, सबसे बढ़िया और ख़तरनाक ट्रिक है, आज तक किसी ने यूज नहीं किया। अकाउंट वाले ऑप्शन में आपको आ जाना है। अकाउंट वाले ऑप्शन में आने के बाद आपको ऐड अकाउंट पर क्लिक करना है। ऐड अकाउंट पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर Instagram ऐप का दिखा रहा है, तो यहाँ से नहीं होगा, आपने सर्चिंग बॉक्स यूज कर लेना है। जगह ऐड अकाउंट में हमें Instagram को अकाउंट को ऐड करना है, लेकिन यहाँ से नहीं करेंगे क्योंकि हमें डायरेक्ट अपने ब्राउज़र से करना है। तो ब्राउज़र में आप ब्राउज करो, सर्चिंग में जाओ और यहाँ पर Instagram डॉट कॉम लिख करके सर्च कर दो। उसके बाद आपको यहाँ पर Instagram वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ पर साइन अप पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको ईमेल पे क्लिक करना है। ईमेल पे क्लिक करने के बाद आपको उस जीमेल से अपने Instagram को मतलब साइन अप करना है जो आप जीमेल अपने Facebook में मतलब ऐड करना चाहते हो। तो चलिए, मैंने Instagram का अकाउंट ऑलरेडी बना रखा है, टाइम वेस्ट ज़्यादा ना हो तो आप न्यू अकाउंट मेक करके जैसे ही आपका न्यू Instagram का अकाउंट मेक हो जाएगा उसके बाद का प्रोसीजर मैं आपको लाइव यहाँ पर समझा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर लॉगिन करूँगा, आपको भी लॉगिन कर लेना है। ऊपर आपको जीमेल डालना है और नीचे आपको पासवर्ड डालना है जो आपने क्रिएट किया होगा। इसको लॉगिन करना है। जैसे ही आपका Instagram का अकाउंट लॉगिन होता है तो आपको सेव इन्फो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो Instagram है आपका रेडी हो चुका है, बन चुका है, मेक हो चुका है। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग वाला, आपके यूज़र नेम के ऊपर एक सेटिंग वाला ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर see more in account centre यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट इन्फो, कॉन्टैक्ट इन्फो में आने के बाद अब आप चाहो तो ऐड इन न्यू कॉन्टैक्ट पे जा करके जो भी जीमेल आप Facebook में रखना चाहते हो, ऐड करना चाहते हो, तो आप उसको ऐड ईमेल कर सकते हो। सिंपल वे से आपको यहाँ पर हो जाएगा। तो मैं जिस जीमेल से अकाउंट बनाया हूँ, मैं क्या हूँ, मैं वही जीमेल अपने Instagram पर डालना, Facebook पर डालना चाहता हूँ, तो मेरे को न्यू जीमेल ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका पहले से Instagram है तो आप उसमें न्यू जीमेल ऐड करके सेम टू सेम ट्राई कर सकते हो। चलिए, जब आप अपने अकाउंट में जीमेल वगैरह ऐड कर दोगे Instagram वाले, तो अब आपको बैक आकर के अकाउंट वाले ऑप्शन में आपको आ जाना है। पर्सनल डिटेल आपका कंप्लीट हो चुका है। अकाउंट वाले का ऑप्शन आपको मिलता है Instagram पर। अकाउंट वाले ऑप्शन में आपको आ जाना है। अब आपको यहाँ पर ऐड अकाउंट यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऐड Facebook अकाउंट आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको मतलब ऐड कर देना है। कंटिन्यू ऐड, जो भी आपका Instagram का अकाउंट है वो आपके ब्राउज़र में स्टोर हो जाएगा। आपको उसको मर्ज करना है, यानी कि इसके साथ अटैच कर देना है, लिंक कर देना है। और अगर जैसे आप लिंक करोगे तो आपका Instagram और Facebook मतलब आ जाएगा सामने। जो डेट ऑफ बर्थ आप रखना चाहते हो Instagram वाली या Facebook वाली, आप दोनों में सेलेक्ट करके कंटिन्यू कर दीजिएगा। जैसे आप कंटिन्यू करोगे तो आपका जो Instagram है वो आपके Facebook से लिंक हो जाएगा और आपका अटैच हो जाएगा। तो चलिए, हमने यहाँ पर यहाँ पर फिनिशिंग जो थी वो हमने यहाँ पर कर दिया कंप्लीट। तो हमारा Instagram हमारे Facebook से लिंक हो चुका है, मतलब उसमें ऐड हो चुका है। तो चलिए, अब आपको सर्चिंग बॉक्स में m basic dot facebook dot com लिख करके सर्च करना है। जैसे आप ये वेबसाइट ओपन करोगे तो आपका Facebook का अकाउंट आपको शो हो जाएगा। आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद सेटिंग एंड प्राइवेसी यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको पर्सनल डिटेल, जब आपको पर्सनल डिटेल वाले ऑप्शन में आ जाना है, पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ईमेल वाले ऑप्शन पे एडिट वाला ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। एंड गाइस उसके बाद ऐड emailaddress यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आप अपने Instagram वाले जीमेल को यहाँ पर डालिएगा जो आपको Facebook में ऐड करना है। उसके बाद ऐड emailaddress, जब आप जैसे ही ऐड emailaddress करोगे तो आपका जो अकाउंट है उस अकाउंट में आपका जीमेल ऐड हो जाएगा। ध्यान रखिए यहाँ पर आपको वही जीमेल डालना जो आपके Instagram में ऐड है, तभी आपका जो जीमेल है वो आपके Facebook अकाउंट में ऐड हो सकता है। तो चलिए लाइव आपके सामने आपके भाई ने जो Instagram वाला जो जीमेल था अपने Facebook अकाउंट में मतलब डाल लिया है, लॉगिन कर लिया है, ऐड कर लिया। ध्यान से देखो, मैं आपको लाइव समझा रहा हूँ, लाइव दिखा रहा हूँ। ये जीमेल जिसको ऐड करते वक्त हमें you can not make this change वाली प्रॉब्लम आ रही थी, वो अब यहाँ पर जीमेल ऐड हो चुका है। Instagram में भी ऐड है और हमारे Facebook में भी ऐड है। उसके बाद आपको अगेन अकाउंट वाले ऑप्शन में जाना है। उसके बाद अगर आप चाहो तो अपने Instagram को यहाँ से रिमूव कर सकते हो, वो मर्जी आपकी है, आप रिमूव करो या ना करो। वैसे भी फ्यूचर में आपको ज़रूरत पड़ती रहेगी Instagram को, आप हमेशा मतलब लिंक रखें और उसको अनलिंक ना करें, लेकिन मेरे को ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये दूसरे का अकाउंट है, तो मेरे को जस्ट एक ट्रिक अप्लाई करना था, सो आपको समझाना था, बताना था, सो मेरा काम ख़त्म हो गया, इसलिए मैं इस Instagram को यहाँ से अपने Facebook अकाउंट से रिमूव कर देता हूँ। I hope कि आपको ट्रिक समझ में आया हो। अगर आपको ट्रिक समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। करते हैं वीडियो को फिनिश। धन्यवाद, बाय, जय।